हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 3-1-Tag तो फ्रेंट अगर आप एक Paytm यूजर हैं आप Paytm एप्लिकेशन का यूज करते हैं और आपने Paytm एप्लिकेशन में अपने bank account को link कर रखा है लेकिन आप चाते हैं कि मैं अपने bank account को अपने Paytm से हटा दूँ लेकिन आपको ये करना नहीं आता तो फ्रेंट्स आज किस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से Paytm से अपने bank account को हटा सकते हैं उसे remove कर सकते हैं वीडियो काफी जादा informative है तो वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखेगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यूँ है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन बेल को ओन करके उसे all पे सेट कर लें जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नहीं वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आचुके हैं अपने मुबाइल फोन की स्क्रीन के उपर जैसे कि आप लोग देख सकती हैं यहाँ पर हमें सिम्पल पेटिम एप्लिकेशन को ओपन कर लेना है तो मैं इस पर क्लिक करके से ओपन कर लिता हूँ यह पेटिम का हॉमपेज आ गया तो बैंक एकाउंट को हटाने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर टोप लेफ्ट कोर्नर में आपको अपनी जो प्रोफाइल है उसका आइकन दिखाई देगा आपको सिम्पल इसके उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको स्क्रोल डाउन कर लिना है मैंने ये स्क्रोल डाउन किया हुआ है ठीक है यहाँ पे आपको एक option दिखाई देगा payment setting का आपको इस payment setting वाले option के उपर क्लिक करना है तो इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये page open हो जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं UPI and Linked Bank Accounts Paytm Wallet, Saved Cards यहाँ पे काफी सारे option आपके सामने आ जाते हैं तो हमें सबसे उपर वाले option पे क्लिक करना है UPI and Linked Bank Accounts हम इसके उपर क्लिक करेंगे तो इसमें हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो जो bank यहाँ पे add होंगे आपके Paytm के अंदर वो यहाँ पे show हो जाएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे Remove Account का option आ रहा है Change Pin का आ रहा है, Check Balance का आ रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है Remove Saved Account Are you sure you want to delete this bank account तो आप जैसे ही इस confirm पे क्लिक करेंगे तो आपका जो यह bank account है आपके Paytm से delete हो जाएगा ठीक है, मुझे अभी delete नहीं करना है मैंने आपको सिखाने के लिए बस बताया है कि किस तरीके से delete करते हैं तो यहाँ पे आप जैसे ही confirm करेंगे तो आपका bank account यहाँ से delete हो जाएगा तो इस तरीके से आसानी से आप Paytm से अपने bank account को हटा सकते हैं उसे remove कर सकते हैं तो friends अब आप यह अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपनी Paytm application से अपने link हुए bank account को हटा सकते हैं उसे remove कर सकते हैं अगर फिर भी वीडियो से related कोई भी question query है आपके mind में तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पोच सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इसे like और share ज़रूर करें Thank you